केन विलियमसन की इस तगड़ी चाल से न्यूजीलैंड ने मचाया धमाल, श्रीलंका को धूल चटाकर सेमीफाइनल में कर ली एंट्री। देखते रह गए पाकिस्तानी। न कुदरत का निजाम काम आया, न बाबर रिजवान की दुआओं ने दिखाया असर। मुश्किल में पाकिस्तान इंग्लैंड से मैच के बाद कराची के लिए कट जाएगा टिकट। ICC one day world cup 2023 के इकतालीसवें मैच को जीतकर न्यूजीलैंड ने लगभग अपनी सेमीफाइनल में जगह पक्की कर ली। न्यूजीलैंड ने श्रीलंका पर पाँच विकेट की धमाकेदार जीत हासिल की। इस धमाकेदार जीत के बाद पॉइंट टेबल में न्यूजीलैंड की स्थिति काफी मजबूत हो गई है। अब पाकिस्तान को पॉइंट टेबल में यहां तक पहुंचने के लिए नाक को चने चबाने पड़ेंगे। माना जा रहा है कि पाकिस्तान को इंग्लैंड के खिलाफ यहां तक पहुंचना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन है। ऐसे में पाकिस्तान को इंग्लैंड मैच के बाद कराची का टिकट कटना तय है। हालांकि सेमीफाइनल तक पहुंचने के लिए न्यूजीलैंड के कप्तान केन विलियमसन ने एक तगड़ी चाल चली थी। ये चाल कामयाब होने के बाद उनकी टीम ने श्रीलंका को करारी शिकस्त दी। हम अपनी इस तीन मिनट की रिपोर्ट में बताएंगे कि विलियमसन ने ऐसा कौन सा काम किया जिससे न्यूजीलैंड की टीम ने न सिर्फ जीत दर्ज की बल्कि सेमीफाइनल में अपना स्थान लगभग पक्का कर लिया। नौ नवंबर को आईसीसी वनडे वर्ल्ड कप 2023 का इकतालीसवां मुकाबला खेला गया। बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी क्रिकेट स्टेडियम में यह भिड़ंत हुई, जिसमें न्यूजीलैंड की टीम ने श्रीलंका को चुनौती दी। मैच में कीवी खिलाड़ियों का दबदबा देखने को मिला। पहले गेंदबाजी करते हुए न्यूजीलैंड ने एक सौ इकहत्तर रन के स्कोर पर ही श्रीलंकन टीम को आउट कर दिया। जवाब में न्यूजीलैंड ने तेईस दशमलव दो ओवर में ही एक सौ बहत्तर रन बना लिए और पांच विकेट से मैच पर कब्जा कर लिया। टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने के लिए आई न्यूजीलैंड की टीम का श्रीलंकाई टीम पर दबदबा देखने को मिला। न्यूजीलैंड ने एक सौ इकहत्तर रन के स्कोर पर टीम को ऑल आउट कर दिया। कुशल परेरा और महीश तीक्षणा के अलावा श्रीलंका के लिए कोई भी बल्लेबाज अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सका। कुशल परेरा ने अट्ठाईस गेंदों में नौ चौके और दो छक्कों की मदद से इक्यावन रन बनाए। पथुम निशंका, कुशल मेंडिस, चरित असलंका और चमिका करुणारत्ने ने क्रमशः दो रन, छह रन, आठ रन और छह रन की पारी खेली। सदरा समरविक्रमा और दुष्मंता चमीरा एक एक रन ही बना सके। एंजेलो मैथ्यूज ने सोलह रन और धनंजय डिसिल्वा ने उन्नीस रन का योगदान दिया। इन सभी बल्लेबाजों के पवेलियन लौट जाने के बाद महीश तीक्षणा ने श्रीलंका की पारी को संभालने की कोशिश की, लेकिन उन्हें अन्य किसी खिलाड़ी का योगदान नहीं मिल सका। हालांकि महीश तीक्षणा की अड़तीस रनों की पारी की मदद से टीम एक सौ इकहत्तर रन बनाने में कामयाब रही। जहां श्रीलंका की टीम बल्लेबाजी में बुरी तरह फ्लॉप रही, वहीं न्यूजीलैंड के गेंदबाजों ने अपना जलवा बिखेरा। कीवी गेंदबाज कुशल मेंडिस की टीम के लिए काल साबित हुए। इस बीच ट्रेंट बोल्ट की गेंदबाजी का कहर देखने को मिला। उन्होंने अकेले दम पर विपक्षी टीम की तीन विकेट हासिल किए। कुशल मेंडिस, सदरा समरविक्रमा और चरित असलंका का विकेट उनके नाम रहा। लॉकी फर्गुसन, रचिन रविंद्र और मिचेल सैंटनर ने दो दो विकेट चटकाए। टिम साउदी के हाथ एक सफलता लगी। श्रीलंका द्वारा दिए गए टारगेट को न्यूजीलैंड की टीम ने तेईस दशमलव दो ओवर में ही डिफेंड कर लिया। डेवोन कॉनवे और रचिन रविंद्र की जोड़ी ने टीम को अच्छी शुरुआत दिलाई। दोनों खिलाड़ियों के बीच पहले विकेट के लिए छियासी रनों की साझेदारी हुई। डेवोन कॉनवे ने पैंतालीस और रचिन रविंद्र ने बयालीस रन बनाए। कप्तान केन विलियमसन चौदह रन और मार्क चैपमैन सात रन बनाकर आउट हुए। ग्लेन फिलिप्स और टॉम लैथम क्रमशः सत्रह रन और दो रन पर नाबाद रहे। एंजेलो मैथ्यूज ने दो विकेट चटकाए। महीश तीक्षणा और दुष्मंता चमीरा को एक एक विकेट मिला। इस जीत के साथ ही न्यूजीलैंड ने सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली, क्योंकि पाकिस्तान को अपना दावा पेश करने के लिए इंग्लैंड को दो सौ पचहत्तर रनों से मात देनी होगी, जो कि लगभग नामुमकिन है। केन विलियमसन की समझदारी के चलते न्यूजीलैंड की टीम श्रीलंका को कड़ी शिकस्त दे सकी। कप्तान ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया, जो कि टीम के हक में साबित हुआ।